वर्ल कप की आमद आमद है वर्ल कप का पता चल चुका है क्योंके पाकिस्तान ने वर्ल कप की जर्सी को लॉंच कर दिया जी हाँ पाकिसान की वर्ल कप की जर्सी आ चुकी हुए होगा जर्सी को गोर से हम देखेंगे तो भाई दिल तो खुश होगा 2022 वर्ल्लकपी जर्सी में इतना दिल खुश नहीं हुआ था जितना 2023 इंडिया में होने वाले वर्ल्लकपी जर्सी पेवड़ा क्योंकि इस जर्सी में खुबसूरती तो है प्याडी वो भी जर्सी थी लिखी वो थोड़ी ओवर थी लेकिन इस जर्सी को आप बोर से देखेंगे तो इंतहाई खुबसूरत जर्सी है बड़ा ही डेलीकेट टश दिया गया है बड़ी ही डीसन जर्सी है और हर चीज बड़ी सोच समझ के बनाई गई है बड़ा सा स्टार है जिसने पूरी जर्सी को कवर किया हुए त्रि लाइन के अनंदर वो आड़ को है इसी एसले के की लोगोव का लिखा वा है देखेंगे कि दिलवली साईट के उपर मताई जले के पाकिसान की पीजा बंगार जिसली के शाहाई AZKığım के बड़ाई वर्द उडभा इसिए है और इसी के साथ था पाकिसान का फ्लैग है और बाजू के ओपर पैपसी का लोगो है तो इससे पता चलता है कि पाकिसान की जर्सी बहुत इची नजर आ रही है और सबसे मज़े की चीज किया है सबसे मज़े की चीज है इस वर्ल्ड कप की जर्सी के अंदर पाकिसान जो लिख बीच के अंदर शुकर है कि मतलब के ना अच्छी जर्सी बनाई है दिल खुश हो गया है इसमें कोई बुड़ाई की बात नहीं है कलर बहुत प्यार है सबसे बड़ी चीज सी जर्सी के गोर से देखा जाए तो इसका कलर सा क्यूंकि ग्रीन कलर बड़ी जादा कलर होते है ला जर्सी जर्सी आपको याद होगा याद बढ़ा प्यारा था फिर 2011 की जर्सी आपको याद होगी इसी तरह का कर्लर सा क्यंदर i5 चर्सी Erstworks ने पर हाद कि ना वेली प्यारी थी लेकिंग लगता है कि 2023 वाली जर्सी कभी चूसर तो कहते हैं मिलती जुलती हैं लेकिन ये वाली मुझे जादा अच्छी लग रही है आपने जरूरू बताना है कमेर्स के अंदर के आपको कैसी जर्सी लगी है अगर मेरे से पूछेंगे तो मुझे लगता है कि इस जर्सी कम से कम 9 नंबर मिलने चाहिए 10 के अंदर से बहुत प्यारी जर्सी है और ऐसे ही जर्सी पाकिसान को बनानी चाहिए